यदि आप एक AEPS संचालक हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि अभी AEPS आईडी बंद होना चालू हो गया है। यदि आप कोई भी कंपनी का आईडी चलाते हैं तो AEPS आईडी में थोड़ा सा आपको अब सतर्क रहने की ज़रूरत है। थोड़ा कुछ कुछ बातों की जानकारी रखना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपका भी आईडी बंद हो सकता है, क्योंकि AEPS आईडी में अभी कंटिन्यू लगातार लोगों का आईडी बंद होना चालू हो गया है। AEPS सिस्टम में लापरवाही बिल्कुल भी अब आपको रिटेलर को नहीं करना चाहिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही तमाम सही जानकारी आपके लिए लेके आते रहते हैं। आपको हम बता दें, AEPS सिस्टम यदि आप आधार निकासी का काम करते हैं तो इस वीडियो को देख लीजिए और समझ लीजिए। User has been temporary disable contact the admin. आपको हम बता दें कि ये AEPS में एरर इसलिए आता है क्योंकि कई सारी कंपनियां, अब आप अगर लंबे टाइम तक कोई ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं तो वैसे में कंपनियां आईडी बंद कर दे रहा है। पहले जैसा सिस्टम नहीं रहा कि फ्री फ्री आईडी ले लो और चलाओ ना चलाओ, वैसा वाला सिस्टम ख़त्म हो गया है, क्योंकि एनपीसीआई काफ़ी ज़्यादा है, टाइट हो गया है ऊपर से। क्योंकि आपको पता होगा कि अभी एरिया पिन कोड भी कई सारे ब्लॉक किए जा रहे हैं, तो मतलब AEPS में ये कह सकते हैं कि पूरी तरह से टाइट हो गया है ऊपर से, किसी भी तरह की लापरवाही नहीं चलेगी रिटेलर की। रिटेलर को थोड़ा अब जो है ध्यान देने की ज़रूरत है। आप जिस भी आईडी से काम करिए, एक आईडी में काम करिए। पहले क्या होता था, पाँच सात आईडी बना के लोग काम करते थे, नहीं करते थे। अब यदि आप एक महीना या बीस दिन से अधिक काम नहीं करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आईडी बंद हो जाएगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें और AEPS बिजनेस करें।